Hello guys, this is Shubham Grover and welcome back to Adda247 channel. So students, आप जल्दी से सेशन के अंदर आ जाएंगे और सेशन को एक बार शेयर भी कर देंगे। आप सभी को पता होगा कि RO और ARO की वैकेंसीज आप लोगों की आ चुकी हैं, वो आप लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट भी है। सो गाइस, हाई कोर्ट अगर सॉरी एक हाई कोर्ट की भी आई है आप लोगों की ना, Allahabad High Court की वो वाली। सो गाइस, अगर मैं बात करती हूँ आप लोगों से ARO और RO की वैकेंसीज के बारे में, सो मैंने आपका कल भी एक सेशन लिया था और आज भी एक ब्यूटीफुल सा सेशन हम लेंगे। कुछ इंपॉर्टेंट Questions जो हैं वो करंट अफेयर के मद्देनजर रखते हुए, स्टैटिक्स से जोड़ते हुए हम आगे बढ़ेंगे। ठीक है स्टूडेंट्स, समझ में आया? तो जल्दी से एक बार इस सेशन को शेयर कर दीजिए और आप लोग जल्दी से आ जाइए कॉपी पेन लेके। आता होगा तो आंसर दीजिएगा, नहीं आता होगा तो अपनी कॉपी में लिखिएगा। ओके स्टूडेंट्स, तो पहले Questions के साथ हम चलते हैं। अच्छा गाइस, कुछ ये कोर्सेज हैं, ये आप लोगों के लिए उम्मीद बैच हो गया, ठीक है, यही तो है आपका Allahabad High Court में क्या बोल रही थी, ठीक है, Allahabad High Court वाला गाइस ARO और RO का आप लोगों के लिए जो आप लोगों की पोस्ट है, इसी के लिए उम्मीद बैच आ चुका है आप लोगों का। इसमें मैं आप लोगों को कंप्यूटर पढ़ाने वाली हूँ गाइस। क्या पढ़ाने वाली हूँ? कंप्यूटर मैं इसके अंदर आप लोगों को पढ़ाने वाली हूँ। आया समझ में आप लोगों को? और यहाँ पे मैं आपको वैसे भी स्टैटिक पढ़ाती हूँ, तो मैं आपको स्टैटिक के कुछ Questions लेकर आई हूँ जो कि एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा जरूरी होगा। हेलो मैम, ARO RO का बैच की रिकॉर्डेड क्लास अवेलेबल है? नहीं, अभी निशांत ये देखो अभी फ्रेश बैच है, 31 तारीख से थर्टी फर्स्ट ऑफ अगस्त से स्टार्ट होगा, ठीक है, बिल्कुल फ्रेश बैच है, आपको रिकॉर्डेड लेने की कोई कोई जरूरत नहीं, आपको लाइव सेशंस मिल जाएंगे, है ना। और अगर मैं बात करूंगा इस दबंग बैच है, इसमें मैं आपको स्टैटिक पढ़ाती हूँ, यानी कि दबंग यूपीएसआई के लिए गाइस, बेसिकली यूपीएसआई बनाने के लिए, सब इंस्पेक्टर बनाने के लिए, ठीक है। चलिए Questions के साथ चलते हैं। ये ब्रह्मास्त्र बैच है गाइस, राजस्थान पटवारी का मिशन यूकेपीएससी है, जो कि इसके अंदर दोनों के अंदर मैं आपको कंप्यूटर सब्जेक्ट पढ़ा रही हूँ। और ये महापैक है, यानी कि यूपी के एग्जाम्स का, इसके बारे में भी आपको मैं डिस्कस करती हूँ। एक ब्यूटीफुल से क्वाड के साथ क्लास को स्टार्ट करते हैं स्टूडेंट्स। मैं एज यूजुअल एक थॉट लेके, आ, बहुत अच्छा सा एक थॉट हो जिसको, जिससे जो क्लास में पूरे मोटिवेटेड रहे, तो मैं पूरा प्रयत्न करती हूँ कि हाँ ऐसा माहौल सा बना रहे। तो पढ़ते हैं क्या लिखा है, सोच को अपनी लेकर जाओ, आ, क्या है, सोच को अपनी लेकर जाओ शिखर तक, उसके आगे सारे सितारे झुक जाएं, ना बनाओ, ना बनाओ अपने सफर को किसी कश्ती का मोहताज, चलो इस शान से कि तूफान भी झुक जाएगा। इस ये आप लोगों के लिए ब्यूटीफुल सा क्वाट है जो आप लोगों को मोटिवेट रखे हमेशा, है ना, ठीक है। चलिए पहले क्वेश्चन लगा देती हूँ गाइज, आप लोग आंसर देने की कोशिश कीजिएगा कि बुक एक किताब है गाइज, क्या है, the book title the most incredible Olympic stories has been authored by whom? The most incredible Olympic stories नामक पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है स्टूडेंट्स, आप लोग मुझे बताओगे। अब इस किताब के अंदर क्या है बेसिकली मैं आप लोगों को ये बता देती हूँ। देखो इस किताब के बारे में यहाँ पे एक वर्ड आया ओलंपिक, तो इसके बारे में क्या बोल रहा है वो, ओलंपिक के बारे में ये किताब आप लोगों की बता रही है। क्या कर रही है? ओलंपिक, ये चल क्यों नहीं रहा है? ओलंपिक के बारे में क्या आप लोगों को ये किताब जो है वे बता रही है कि जर्नी क्या रहती है टोटल आप लोगों की, कैसे कैसे सिलेक्शन होते हैं, कैसे कैसे एथलीट्स और जो भी प्लेयर है इसके अंदर आते हैं, उनका पूरी सफर ओलंपिक्स का, ट्रेनिंग का, या फिर उनकी बाउट्स का, लड़ाई का, या फिर उनके जो कुछ भी वो पीरियड होता है उनका, वो पूरे पीरियड के बारे में, या फिर कैसे ऑर्गेनाइज किया जाता है ओलंपिक के बारे में, उससे पहले कौन कौन से काम किए जाते हैं, तो पूरा का पूरा इसके अंदर डिस्क्रिप्शन है इस बॉक्स, इस बुक के अंदर। तो ये किसके द्वारा लिखी गई है गाइस? हेलो, तो बता दीजिए, पीटर सांग सांगन द्वारा, या फिर लुसियानो वर्निक्स द्वारा, गैब्रो द्वारा, या फिर आप लोगों के जॉनाथन द्वारा, किसके द्वारा ये किताब जो है वे लिखी गई है? स्टूडेंट्स आंसर देंगे आप सभी, हाँ ना, बताइए। मैं साइड हो जाती हूँ, आप लोग आंसर दीजिएगा। गाइस इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है, आप लोगों के बैंक के अंदर भी आता है ऐसा क्वेश्चन, ये नहीं है कि बुक्स एंड ऑथर का क्वेश्चन नहीं आता, ये स्टैटिक और करंट अफेयर दोनों के अंदर जुड़ रहा है ये टॉपिक। तो गाइज आप लोग आंसर दोगे कि किसके द्वारा ये किताब को लिखा गया है। और अगर मैं बात करती हूँ ये जो किताब लिखी गई है गाइज, इसके जो ऑथर है वे कहाँ से बेसिकली बिलोंग करते हैं, है ना, क्योंकि बिलोंगिंग भी हमें पता होना चाहिए। तो ये अर्जेंटीना से बिलोंग करते हैं। कहाँ से? अर्जेंटीना। अर्जेंटीना से क्या करते हैं, बिलोंग जो है वे करते हैं। समझ में आया आप लोगों को? समझ में आया? डरा दिया सर, ठीक है, चलिए बताइए। बिल्कुल सही अंकित, बिल्कुल सही आंसर आया आप लोगों का। बी जो जाएगा वह राइट आंसर हो जाएगा, क्या हो जाएगा? लुसियानो वर्निक, इनके द्वारा ये जो किताब है वे लिखी गई किताब हो जाती है। समझ में आया स्टूडेंट्स आप सभी को? ठीक है, B is a correct answer, B, हाँ बी इज अ करेक्ट और एब्सोल्युटली करेक्ट आंसर। ठीक है, सो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं गाइस। बात कर रहे हैं आप लोगों से कि which countries has announce to build the first kind of clean commercial nuclear reactor, यानी कि किस देश ने अपना अपनी तरह का पहला स्वच्छ वाणिज्य परमाणु रिएक्टर बनाने की घोषणा करी है। सिर्फ और सिर्फ अनाउंसमेंट करिए गाइस कि हम ऐसा एक कार्य कर देंगे, बट अभी बनाया नहीं है, जो कि बनाया जाएगा 2030 के अंदर बनाया जाएगा। कब बनाया जाएगा? 2030 के अंदर इसको बनाया जाएगा। क्या है गाइस? ये एक न्यूक्लियर रिएक्टर है जो कि जब विस्फोट होगा तो आपको स्मोक वगैरह या फिर कोई भी हानि नहीं करेगा, है ना। सो क्या है ये? एक कमर्शियल न्यूक्लियर रिएक्टर है। सो गाइस ये कौन सी जो राष्ट्रीय जो हम बात कर सकते हैं, कौन सी कंट्री है वे बना रही है? जर्मनी, कनाडा, फ्रांस या फिर चाइना, बताइए। हम्म चलिए, good afternoon, good good afternoon, है ना।
चलिए बताइए स्टूडेंट्स क्या इसका राइट आंसर हो जाएगा? हाँ चाइना ही होगा मैम, मे बी, बिल्कुल सही, बिल्कुल सही, बिल्कुल सही, चाइना ही होगा और चाइना ही है। अब देखो इसने यहाँ पे क्वेश्चन के अंदर क्या बोला है, अपनी तरह, मतलब क्या कहना चाह रहा है, चाइना जो है वे बहुत ज्यादा स्वच्छ है, क्लीन है, है ना, तो इसलिए बोला है कि अपनी तरह बना रहा है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा guys, D is a correct answer, कि डी जो जाएगा आपका चाइना, बिल्कुल राइट आंसर जो है वे हो जाएगा। अच्छा गाइस, इसको किस नाम से जाना जाएगा, है ना, ये तो आप लोगों को बता रहा है कि एक क्लीन स्वच्छ है एक न्यूक्लियर रिएक्टर, बट इसको आप लोग जानते हो मॉल्टन, मॉल्टन मतलब जानते हो पिघली हुई अवस्था, है ना। सो अगर मैं बात करती हूँ क्या इसको बोला जाएगा, मॉल्टन सॉल्ट न्यूक्लियर रिएक्टर के नाम से इसको जाना जाएगा। लिख देती हूँ किस नाम से जाना जाएगा, नोन एज क्या, known as molten salt nuclear reactor. ठीक है स्टूडेंट्स, इस नाम से तो ये जाना जाएगा। कब तक बन जाएगा, 2030 तक बनाने की घोषणा करिए कि हम बना देंगे। दूसरी अगर मैं बात करती हूँ गाइस, ये जो आप लोगों के न्यूक्लियर रिएक्टर्स होते हैं इसके अंदर यूरेनियम का यूज किया जाता है। यूरेनियम हम लोगों को पता ही है, एक एलिमेंट होता है गाइस केमिस्ट्री के अंदर। अगर मैं बात करूँ यूरेनियम, यूरेनियम का इस्तेमाल किया जाता है बेसिकली, इसका सिंबल होता है गाइस you और 92 इसका एटॉमिक नंबर होता है अगर हम केमिस्ट्री की बात करते हैं तो। अभी इसको छोड़ो, अगर मैं बात करती हूँ यूरेनियम का यूज इसके अंदर नहीं किया जाएगा, अब किसका यूज किया जाएगा, न्यूक्लियर रिएक्टर्स बना रहे हो तो थोरियम का यूज इसके अंदर किया जाएगा। किसका, थोरियम का। थोरियम का इस्तेमाल जो है इसके अंदर किया जाएगा। और गाइस हमें पानी की आवश्यकता होती है जब हम न्यूक्लियर रिएक्टर्स वगैरह बनाते हैं, तो इसमें पानी को कूल डाउन करने के लिए आवश्यकता जो होगी वो बिल्कुल भी नहीं होगी। समझ में आ गया? हाँ अच्छा ओके मन साहब जी, बिल्कुल आपका कमेंट रीड किया जाएगा, बिल्कुल रीड किया जाएगा। हाँ, molten is kind of a state of a liquid, okay, तरल अवस्था, हाँ तरल अवस्था, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बात कर रहे हैं आप लोगों से कि which state government sign an MOU with edutech, ठीक है, आपको बता रहे हैं कौन सी गवर्नमेंट ने, कौन सी सरकार ने एडुटेक के साथ, है ना, एक एमओयू साइन करा, एक मेमोरेबल साइन करा है यूनिटेक प्लेटफॉर्म के साथ। और अगर मैं बात करती हूँ क्या जिसका नाम जियो एबीब है, है ना, बात कर रहा है कि किसके लिए, लर्निंग के लिए। सिंपल सिंपल अगर मैं बात करूँ आर्टिफिशियल इंटेलिजेंसी का हेल्प करके स्टूडेंट्स के लिए एक प्लेटफॉर्म लॉन्च किया जा रहा है, वे कौन सी सरकार द्वारा किया जा रहा है गाइस, केरला, उत्तर प्रदेश, झारखंड या फिर गोवा, ठीक है, बता दीजिए गाइस। हाँ मैम मैं वर्किंग प्रोफेशन हूँ, मुझे मीट बैच में आरओ का परचेज करना है, मैं लाइव क्लास नहीं ले पाऊंगा, क्या रिकॉर्डेड क्लास मिल जाएंगी? हाँ निशांत, बिल्कुल मिल जाएंगी। आप क्या करना, जैसे कि 31 तारीख से बैच स्टार्ट हो रहा है, ठीक है, लाइव ये जूम वाला तो है नहीं, आपको रिकॉर्डेड भी मिल जाएगी, आप एनरोल कर लीजिएगा, ठीक है, ARO और RO के लिए, है ना, ARO और RO के लिए एनरोल कीजिए, ठीक है, आराम से कीजिए। क्लासेस आपकी 31 से होंगी, आपको कभी दाव लगे तो आप लोग ले लीजिएगा लाइव, अदरवाइज आपको रिकॉर्डेड फॉर्म में मिलेगी क्लास, ठीक है, रिकॉर्डेड फॉर्म में मिल जाएगी निशांत सर, है ना। और अगर मैं बात करती हूँ आप लोगों से कि अगर आपको कोर्स के अंदर एनरोल करना है और मैक्सिमम डिस्काउंट चाहिए तो आप मेरा कोड इस्तेमाल कीजिएगा वाई टू डबल नाइन, जिससे आप लोगों को क्या मिल जाएगा, डिस्काउंट मिल जाएगा, यानी कि 77% से ऊपर का डिस्काउंट मिल जाएगा आप लोगों को। कोर्स आप लोगों को करीबन 1300 समथिंग का 79 रुपीज़ का मिलेगा, जो कि कभी 700 का कोर्स ये है, 7000 का कोर्स ये है। After applying my code you get 77% discount. Okay students, ठीक है। केरला, मैंने जब ये क्वेश्चन कराया था ना गाइस, एक्चुअली में मैंने आज सुबह स्टूडेंट्स को भी ये क्वेश्चन कराया था, सो, उन्होंने भी यही दिया था, बिकॉज मैं बताती हूँ रीजन क्या है, बिकॉज वी ऑल नो कि literacy rate of Kerala is high, है ना, कि क्या है वो हाई है लिटरेसी रेट, इसलिए हम केरला के साथ चले जाते हैं। बट नहीं, ये किसने कार्य करा है, ये गोवा ने कार्य करा है। किसने? गोवा ने, जिसकी राजधानी, जिसकी कैपिटल क्या हो जाती है गाइस, पणजी। क्या हो जाती है? पणजी हो जाती है, नहीं होती है? बिल्कुल हो जाती है। इसकी पणजी क्या, कैपिटल। अच्छा, एक बात और आप लोगों से कि इसने तो करा है, अब इसके अंदर क्या-क्या दिया जाएगा या फिर क्या-क्या कार्य इसके अंदर होंगे गाइस। जैसे कि हम लोग गेम खेलते हैं ना, तो गेम के तरीकों से हम क्या करेंगे, चीजों को या फिर पढ़ाई को सीखेंगे। तो ये क्या है, गेमिफाइड लर्निंग एप्लीकेशन है। क्या है? गेमिफाइड लर्निंग एप्लीकेशन है, जिसके अंदर सिक्स क्लास से लेकर ट्वेल्थ स्टूडेंट, ट्वेल्थ क्लास के स्टैंडर्ड के जो स्टूडेंट्स हैं वे क्या करेंगे, पढ़ाई भी करेंगे। और सब्जेक्ट्स कौन-कौन से इसके अंदर मिलेंगे, तो साइंस यानी कि विज्ञान, मैथ्स यानी कि गणित, दो तरीके के मिलेंगे। तो मैं लिख देती हूँ क्या है, गेमिफाइड लर्निंग ऐप है। क्या यहाँ मिटा के लिख रही हूँ, ठीक है स्टूडेंट्स। डी जो जाएगा इसका एब्सोल्युटली राइट आंसर जाएगा। अगर मैं बात करूं क्या है ये, एक गेमिफाइड, गेमिफाइड लर्निंग एप्लीकेशन है, ठीक है, जो कि सिक्स्थ क्लास से लेकर सिक्स स्टैंडर्ड होता है ना, से लेकर ट्वेल्थ स्टैंडर्ड तक के स्टूडेंट्स को हेल्प करेगा। और ये एक साल तक पूरे 2020 से लेके 21 तक फ्री मिलेगा इनको, है ना। ट्वेंटी, अच्छा, 21 से लेके 22 तक क्या मिलेगा गाइस, स्टूडेंट्स को फ्री में मिलेगा। और मैंने एक और आपको बात बताई थी कि कौन-कौन से सब्जेक्ट्स के गेम के थ्रू ये पढ़ पाएंगे। तो एक तो हो गया आप लोगों का साइंस, क्या हो गया, एक तो हो गया आप लोगों का विज्ञान, है ना, साइंस।
साइंस और दूसरा हो गया मैथमेटिक्स यानी कि मैथ्स। तो दो सब्जेक्ट स्टूडेंट्स क्या यह लोग पढ़ पाएंगे। ओके स्टूडेंट्स, हम्म, अच्छा, थैंक यू सो मच। जो मैं क्वेश्चन करा रही हूँ आई गेस ये भी बहुत ज़्यादा खूबसूरत है, इसको पढ़ लो पहले ना, क्योंकि पेपर में आने की संभावनाएं हो जाती हैं। ओके चलिए ठीक है, हेलो हेलो सभी को हेलो, ठीक है, पढ़ लो गाइस, अभी पढ़ा रही हूँ, बाद में बाद में तारीफ कर देना, एक दिन तारीफ के लिए सेशन ले आऊंगी, बट अभी पढ़ लो, है ना, मैं पढ़ाने के लिए आई हूँ, थोड़ा सा टाइम होता है, ठीक है। Where did the thirty six edition of a corporate, guys क्या है ये कॉर्पोरेट, मुझे ये भी बताओगे आप लोग, जो कि दोनों इंडियन दो देशों के बीच में यानी कि दो राष्ट्रों के बीच में हो रहा है, इंडिया और इंडोनेशिया के बीच में किया जा रहा है। मैं बताती हूँ गाइस ये क्या है। इंडिया और इंडोनेशिया के बीच में थर्टी सिक्सवा संस्करण यानी कि एडिशन है कॉर्पोरेट नेवल एक्सरसाइज। ये क्या है, एक सैन्य अभ्यास है। क्या है गाइस, एक सैन्य अभ्यास है, सैन्य अभ्यास है। और सैन्य अभ्यास किसका है गाइस, यानी कि आप लोगों की क्या है, एक एक्सरसाइज है। अगर मैं नॉर्मल बात कर दूं तो किस किस के बीच में हो रही है, इंडिया अपने भारत और इंडोनेशिया के बीच में हो रही है, इंडिया और इंडो के बीच में हम कह सकते हो रही है, जिसका नाम क्या है, कॉर्पेट। और ये कौन सा एडिशन है, सो आप बोल दोगे थर्टी सिक्स्थ एडिशन हो जाता है। क्या थर्टी सिक्स्थ एडिशन ये हो जाता है। अब समझते हैं गाइस इसके अंदर कहाँ है, ये कहाँ पर हो रही है, बेसिकली आप लोगों से पूछा जा रहा है। पैसिफिक ओशन में हो रही है, प्रशांत महासागर में, इंडियन ओशन हिंद महासागर में, बे ऑफ बंगाल बंगाल की खाड़ी में, या फिर साउथ चाइना सी यानी कि दक्षिण चाइना सी के अंदर यह हो रहा है। बताइए। हाँ गाइज इसके बाद में एक आपको एक क्वेश्चन दूंगी होमवर्क के लिए, उसको कर रही करिएगा आप, है ना, जिससे क्या हो जाएगा आपको ही फायदा मिलेगा, क्योंकि मेरी गाइस एक एकदम से ना इसके पीछे जस्ट क्लास लगी पड़ी है। Okay see Indian Ocean, very good guys. ये जो एक्सरसाइज है इंडियन ओशन के अंदर हो रही है, और ये एक्सरसाइज जो है वे क्यों हो रही है आपको पता है? ये एक्सरसाइज हो रही है बेसिकली आप लोगों के लिए कि इंडियन ओशन के अंदर जो कि ट्रेड होता है, व्यापार होता है ना, ट्रेड को बढ़ावा देने के लिए इलीगल कोई भी काम होता है उसको प्रिजर्व यानी कि बचाना, उस चीजों से बचाना, रॉबरीज से बचाना। और अगर मैं बात करूं आप लोगों से कि जो इंडियन ओशन के आसपास अगर हम बात करते हैं कि आपको पता है समुद्र में अटैक्स वगैरह चलते रहते हैं, उससे इसको बचाए रखने के लिए ये एक एक्सरसाइज है जो कि इंडियन आर्मी और इंडो इंडोनेशिया के बीच में हो रही है। आईएनएस आप लोगों का जो इंडिया की तरफ से जहाज गया है उसका नाम सरयू है। क्या है? आईएनएस सरयू। लिख लीजिएगा क्या है, आईएनएस सरयू। ठीक है गाइस, समझ में आ गया आप लोगों को? ठीक है, अच्छा एक क्वेश्चन गाइस मैं आप लोगों को होमवर्क देना चाहूंगी। इस क्वेश्चन का आप लोग होमवर्क लोगे टीनेजर्स के लिए बेसिकली ये क्वेश्चंस है ना, मतलब टीनेजर से बिलोंग करता है ये क्वेश्चन। ओके, और मैं आपको वैसे बता ही चुकी हूँ गाइस, क्वेश्चंस तो मैं बहुत सारे लेकर आई थी बट हाँ हो नहीं पाए। ये उम्मीद बैच है गाइस, इसमें एनरोल कीजिएगा आप लोग वाई टू डबल नाइन कोड का इस्तेमाल करके, जो कि मेरा कोड है, इससे आपको सेवेंटी सेवन परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा। कोर्स का जो प्राइस है गाइस करीबन करीबन six thousand nine hundred ninety nine है, बट आफ्टर अप्लाइंग Y two double nine जो कि मेरा एक कोड है गाइस, जिससे आपको डिस्काउंट मिलेगा 77% का। सो आप अगर बैंकिंग के स्टूडेंट्स हो गाइस, आप लोग आराम से परसेंटेज निकाल लोगे, करीबन 1379 रुपीज़ का ये आप लोगों को कोर्स मिल जाएगा, है ना। तो देख लो 7000 से आपको 1379 का मिल रहा है। प्लीज़ एनरोल कीजिएगा। स्टैटिक आप लोग मेरे से यहाँ भी पढ़ सकते हो और मैं यूपी Adda247 चैनल पर पढ़ाती हूँ, कहाँ पे, यूपी अड्डा पे। सो आप लोग वहाँ भी मेरे साथ जुड़ सकते हो, है ना। 6 बजे मेरी क्लास होती है एक, और एक होती है सिक्स पी एम और एक होती है इलेवन ए एम, ठीक है। यहाँ आप लोग मेरे साथ जुड़ सकते हो रोज, ओके। और अगर मैं बात करती हूँ कंप्यूटर, मैं बेसिकली इसमें पढ़ाऊंगी, और कंप्यूटर का क्या है गाइज आप लोगों का ये बैच जो है वे है कंप्यूटर के लिए, है ना, कंप्यूटर ऑपरेटर का है ये वैकेंसी, ठीक है स्टूडेंट्स। चलिए अब चलती हूँ मैं, क्योंकि मेरे इसके पीछे जस्ट सेशन लगा हुआ है, एप्लीकेशन की क्लास है, वो भी लेनी है आप लोगों के जैसे, है ना। हाँ मैम आपका, चलिए ठीक है, okay okay Saurabh, thank you so much for the तारीफ, है ना। बट अभी आप पढ़ लीजिए, है ना, अभी आप पढ़ लीजिए। Okay guys, bye bye, take care, है ना। हाँ 6 मंथ्स तक होगा गाइस, ये 6 मंथ्स का आप लोगों के लिए कोर्स है, ठीक है। एक बार आप साइट पे जाके विजिट कीजिए जो कि है adda247.com। अगर आपने एप्लीकेशन ले रखी है तो गाइस आप उस पर भी विजिट कीजिएगा, कोड अप्लाई कीजिएगा वाई टू डबल नाइन, जिससे मैक्सिमम डिस्काउंट आप लोगों को मिल जाएगा। ओके बाय बाय गाइस, है ना। चलिए, नहीं नहीं ब्लॉग क्या करना, बाकी जगह पढ़ लेंगे, है ना। चलो ओके बाय बाय गाइस। निशांत बता दिया मैंने आपको, है ना। हाँ ठीक है, 6 मंथ तक वैलिड होएगा, हो जाएगा कोर्स, टेंशन मत लीजिएगा। ओके निशांत, बिल्कुल आराम से करवाएंगे आपको कोर्स। Okay bye bye.